नमस्कार दोस्तों, आप सभी कैसे हैं? मैं निरंजन निराला आप सभी का अपने चैनल में स्वागत करता हूं। दोस्तों, क्या आपकी property नहीं sell हो पा रही है? क्या आपकी property बिक नहीं पा रही है? अगर property sell करने में अगर आपकी अड़चने आ रही है, मुश्किलें आ रही है, तो बहुत ही पावरफुल सॉल्यूशन आप लोगों को बताने जा रहा हूँ। दोस्तों क्या करेंगे आप ध्यान से समझिएगा। काफ़ी समय के बाद वीडियो बना रहा हूँ, थोड़ा बीच में कुछ प्रॉब्लम हो गई थी। दोस्तों आपको करना क्या है, आपकी जो property है ना, जो भी आपकी property के जो डॉक्यूमेंट्स है, आपको क्या करना है, येलो कलर की फोल्डर लेना है, येलो फोल्डर या येलो कलर की इन्वेलप लेना है और येलो कलर का आपको कपड़े लेने हैं, क्लॉथ्स लेने हैं येलो कलर की। दोस्तों ध्यान रखें, सारा सामग्री लेना है आपको। आपकी जो property की जो पेपर है उसको येलो इन्वेलप में डाल के रखना है। इन्वेलप नहीं है तो फोल्डर में लपेट दें, वो भी नहीं है तो कपड़े में लपेट दें, बट कोशिश करें कि येलो इन्वेलप में उस प्रॉपर्टीज़ की पेपर, सारी पेपर को उसमें डालें और उस फोल्डर को या इन्वेलप को एक येलो कलर की कपड़े में रखें और उसे बांधें। और इसे रखना किधर दोस्तों, समझिएगा ध्यान से। आपके घर की जो है ना नॉर्थ नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन, यानी कि उत्तर और पूरब का जो दिशा है, इस डायरेक्शन में आपको रखना है, नॉर्थ और ईस्ट में। दोस्तों ये हमारा ईशान कोण होता है, बहुत ही पॉजिटिव वे होता है। यहाँ से हमारे घर की पूरे सारी पॉजिटिव एनर्जी आती है, तो इस एनर्जी को कैच करना है दोस्तों। और विशेष ध्यान रखेंगे कि आपके उस डायरेक्शन में, नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में कुछ भी गंदगी नहीं होना चाहिए, कुछ भी कूड़ा कबाड़ा या वैसा वेट वाला चीज़, भारी भरकम चीज़, गोदरेज, अलमारी या और भी अन्य चीज़ें वहाँ पे नहीं होनी चाहिए। बिल्कुल एकदम साफ रखेंगे, neat and clean north west को। दोस्तों करना किस दिन है? आज है मंडे, आने वाला दिन जो है कल है Tuesday, मंगलवार बोलते हैं ना, मंगल जो होता है यानी आपका मंगल होगा, आपकी property का भी मंगल में होगा। ऐसे मंगल जो हमारा भूमि का कारक है, property के कारक है, तो मंगल के दिन कल के ही दिन ये करे उपाय अगर आपकी property में समस्या आ रही तो। करना और क्या है आपको, तो इन इन्वेलप में रख लिए, पीले कलर का, येलो कलर का इन्वेलप में पेपर में लपेट लिए, एक येलो कलर के कपड़े में बांध के आप रख दिए। आपका इंटेंशन क्या होना चाहिए, जैसे आप नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में रखते हैं उसमें इन्वेलप में येलो कलर में आपका इंटेंशन यही होना चाहिए कि हमारा जो property है एक करोड़ का है, पचास लाख का है, सत्तर लाख का है, पच्चीस लाख का है, जो भी हो वो हमारा उतना पैसा हमें मिल रहा है, हमारी property sold out हो रही है। आपका ऐसा इंटेंशन होना चाहिए एकदम पावरफुल मन में। जैसे ही पेपर रखेंगे तैसे ही आपको अफर्मेशन ये माइंड में आना चाहिए कि हमारा property अब सेल हो गया, हमारे पच्चीस लाख रुपये या पचास लाख रुपये या करोड़ रुपये हमारे पास आगे हमारी property sell होगी। एकदम बिल्कुल पॉजिटिव वे में सोचेंगे।
दूसरा दोस्तों और क्या करना है, साथ ही साथ एक आपको मैं एंजल नंबर बताऊंगा, ठीक है। उस नंबर को क्या करना और विशेष ध्यान देना दोस्तों। जैसे कल का दिन आप जिस भी शहर से हैं, जिस भी सिटी से हैं, आपको और क्या करना है, इस पेपर रखने से पहले मैं आपको बताना भूल गया था, सनराइज़ आपको देखना है कि आपके सिटी का सनराइज़ का टाइम क्या है। कोई भी गूगल से या पेपर में कहीं से भी आप पता कर लेना, गूगल में सर्च करना है टुमारो सनराइज़ क्या है, आपकी सिटी का लोकेशन डाल के। सपोज डेट फाइव फिफ्टी सिक्स है या छः बज के पंद्रह मिनट में है या सिक्स ओ क्लॉक में है, जो भी आपका एक्स वाई जेड जो भी आपका टाइमिंग आएगा वो टाइमिंग देख लेना। और आपको क्या करना, उस टाइमिंग के सनराइज़ के दस से पंद्रह मिनट के अंदर में आपको फ्रेश हो लेना, नहा लेना है। और नहाने के बाद इस property के पेपर को सारा रखना है। अब नहा लिए, फ्रेश हो लिए, फ्रेश होके आप property के सारा पेपर को उस पेपर में रखना है, येलो इन्वेलप में, येलो फोल्डर में, और उसे धूप बत्ती जला के नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में रखना है। ईश्वर से यही प्रार्थना करना है कि हमारे property sold out हो जाए। दूसरा चीज़ और क्या करना है, दिन कौन सा होगा, मंगलवार। टाइमिंग क्या होगा, सुबह में। दोस्तों ध्यान रखिएगा, लेट नहीं करना है, अर्ली मॉर्निंग में ही करना है। उठते के साथ सूर्योदय के आपका टाइमिंग है, तुरंत आपको दस से बारह मिनट के अंदर आपको बिल्कुल फ्रेश हो जाना है और फ्रेश होकर पेपर को रखना। फिर आपको मैं एंजल नंबर की बात कर रहा था, आपका एंजल नंबर क्या है। कुछ एक एंजल नंबर है जो आपको लेफ्ट हैंड के, लेफ्ट हैंड में आपको लिखना है ब्लू कलर के पेन से। नंबर ध्यान से देखेंगे, वो नंबर क्या है, three eight six double zero nine two. फिर से रिपीट कर रहा हूँ, six three eight six zero zero nine two. समझ गए दोस्तों, three eight six double zero nine two. ये आपको क्या करना है, लेफ्ट हैंड में ब्लू पेन से आपको लिखना है इस एंजल नंबर को। दोस्तों आप देखेंगे आपके हंड्रेड परसेंट काम होंगे, श्योर काम होंगे। इस एंजल नंबर को आप लिखे रहेंगे, मन में चैंटिंग भी कर सकते हैं, इसको आप मन में मन बोल सकते हैं। बोलना कैसे है, three eight six two double zero nine two, three eight six double zero nine two, three eight six double zero nine two. ठीक है, कहीं अगर मिस्टेक हो गया होगा तो माफ़ कीजिएगा। दूसरा एक और है दोस्तों, आपको एक चैंट करना है, कुछ एक स्विच वर्ड है जो बहुत ही मैजिकल स्विच वर्ड आपको बताने जा रहा हूँ। वो स्विच वर्ड को भी आप ध्यान से सुनेंगे और उस स्विच वर्ड को भी आपको चैंट करना है, कितने टाइम करना है और क्या बोलना है। स्विच वर्ड को आप ध्यान से सुनेंगे।
लक बहला मोरदशा, लक बहला मोरदशा, लक बहला मोरदशा, लक बहला मोरदशा। इस स्विच वर्ड को आपको 51 टाइम चैंटिंग करना है। 51 टाइम, इक्यावन बार इस स्विच वर्ड को आपको उच्चारण करना है, मंत्र जैसा आपको बोलना है। लगातार बोलेंगे लक बहला मोरदशा, लक बहला मोरदशा, लक बहला मोरदशा। इसको आपको उच्चारण करना है। तीन तीन टाइम करना है। 51 बार मॉर्निंग में कर लिए, दोपहर में कर लिए और शाम को कर लिए। दिन में तीन बार करना है, इक्यावन बार लगातार इसका उच्चारण करना है। दोस्तों आपकी गारंटी है आपकी property sold out होके ही रहेगी। बस एक विश्वास के साथ करना, पॉजिटिव भी आपका होना चाहिए कि हमारा प्रॉपर्टी अब Sold out हो गई, बिक गई, हमें उतने पैसे मिल गए। ठीक है दोस्तों, आप ये करेंगे। अगर आपकी फीडबैक जरूर दीजिएगा, आपकी कोई प्रॉपर्टी बिक जाती है तो आप फीडबैक ज़रूर दीजिएगा आपका कैसा रहा। ठीक है दोस्तों, बाय बाय।